Hii friends, कैसे हो आप सब? वेलकम और welcome back to my channel. चलिए आज बना लेते हैं एक टेस्टी सा स्नैक्स जो अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है लेकिन ऊपर से उतना ही क्रिस्पी है। आप आवाज़ सुन पा रहे होगे कितना क्रिस्पी है ये ऊपर से। तो ये स्टार्टर का नाम है potato loops. Potato loops इसलिए क्योंकि ये ऊपर से पूरा पटेटो से बना हुआ है और इसके अंदर एक फिलिंग है, तो वो फिलिंग है chowmine की। तो फर्स्ट हम chowmine का प्रिपरेशन कर लेंगे। तो हम chowmine बॉईल कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक टोपिया में पानी ले लिया है और उसमें थोड़ा सा तेल और नमक डाल लिया है। पहले पानी को अच्छे से गर्म कर लेते हैं, उसके बाद ही इसमें डालेंगे chowmine. तो पानी में देखिए बॉईल आ गया है, तो इसमें डाल लेते हैं chowmine और chowmine को कर लेते हैं बॉईल। तो इसको बॉईल होने में कम से कम सेवन मिनट्स लग गया है। तो बस आप चेक कर लीजिए, तो ये अच्छे से कुक हो गया है। तो अब इसको छान लेते हैं। तो कोई भी छन्नी में आप इसको छान लीजिए और इसको एक बार ठंडे पानी से धो लीजिए। उसके बाद कोई भी कढ़ाई या पैन ले लीजिए और उसमें तीन चम्मच ऑयल डाल लीजिए। तो ऑयल गर्म होने के बाद उसमें कुछ सब्ज़ी डाल लेंगे। तो सब्ज़ी में मैंने यहाँ पे cabbage, carrot, capsicum and onion लिया है और सबको जुबलिन कट किया है। तो पहले मैंने पत्ता गोभी को डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है थ्री टू फोर मिनट्स के लिए। जब थ्री टू फोर मिनट्स हो जाए उसके बाद मैंने इसमें यहाँ पे डाला है कैरेट। तो कैरेट को भी कुक कर लेंगे। तो इसको कुक होने में फाइव मिनट्स लग गया है। अब इसमें डाल लेते हैं कैप्सिकम और कैप्सिकम को भी थ्री टू फोर मिनट्स अच्छे से कुक कर लेंगे। उसके बाद लास्ट में मैं डालूँगी इसमें ऑनियन। तो सब सब्जी को मैंने एक साथ नहीं डाला है, सबका कुकिंग टाइमिंग अलग-अलग होता है, तो इसलिए मैंने सबको अलग-अलग डाला है। और लास्ट में ऑनियन इसलिए डाला है क्योंकि ऑनियन बहुत जल्दी कुक हो जाता है। तो सबको अच्छे से कुक करने के बाद उसको थोड़ा सीज़न कर लेते हैं सॉल्ट से। सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। मैंने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून डाला है और हाफ़ टी स्पून काला मिर्ची का पाउडर डाला है, ब्लैक पेपर पाउडर। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें कुछ सॉसेस डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन सॉस डाला है, फिर यहाँ पे सोया सॉस डाला है और थोड़ा सा डाला है विनीगर। और उसके बाद इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें लास्ट में डालूँगी टमाटो केचप। तो टमाटो केचप मैंने यहाँ पे टू टी स्पून डाला है और बाकी तीनों सॉस मैंने हाफ टी स्पून डाला है। तो इसको डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो हमने chowmine को बॉईल करके रखा था वो भी इसमें मिक्स कर लेंगे। तो chowmine को थोड़ा सा हाथों से खोल करके डालिएगा ताकि वो इजीली मिक्स हो जाए। तो मैंने जो कुकिंग टाइम पे इसमें ऑयल डाला था तो उसकी वजह से ये चिपका नहीं है। अगर आप ऑयल कुकिंग टाइम पे नहीं डालते हो तो आप जब इसको स्टेन करके रखते हो तो उस समय इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको मिक्स करके रख दीजिए ताकि ये चिपके नहीं। नहीं तो अगर आप ऑयल का यूज़ नहीं करोगे तो ये पूरा चिपक जाएगा।
तो इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए chowmine रेडी हो चुका है। तो अब इसको रख देते हैं साइड में और आगे की तैयारी कर लेते हैं। उसके बाद ले लेना है एक मिक्सिंग बाउल और उसमें डाल लेना है बॉइल्ड पटेटो। तो मैंने यहाँ पे लार्ज साइज़ के फाइव पटेटो यूज़ किया है। उसके बाद मैंने इसमें डाल लिया है half teaspoon red chilli powder, half teaspoon भुना हुआ जीरा, उसके बाद हाफ़ टी स्पून ब्लैक सॉल्ट और हाफ़ टी स्पून वाइट सॉल्ट। और इसके बाइंडिंग के लिए मैं इसमें यूज़ करूँगी ब्रेड क्रम्स। तो नॉर्मली ब्रेड को पीस करके मैंने यूज़ किया है इसमें। तो आप सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और पटेटो को अच्छी तरह से मैश कर लेना है और पूरे एक डो फॉर्म में इसको प्रिपेयर कर लेना है। अगर आपको पसंद हो तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हो। और उसके बाद देखिए इसमें एक अच्छा सा बाइंडिंग आ गया है। तो ये आप चेक कर लीजिए कि कोई भी आप इसको शेप दे रहे हैं तो ये ले रहा है कि नहीं। तो देखिए ये अच्छे से रेडी हो चुका है। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो सब चीज़ों को एक साथ रख लेना है। तो फर्स्ट हमें आलू का एक बड़ा सा पोर्शन लेना है और उसको अच्छी तरह से हाथों में स्प्रेड कर लेना है, पतला सा टिक्की जैसा इसको बना लेना है। आपको ऑयल यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है पाम में, ये ईज़िली टिक्की जैसा बन जाएगा। अगर फिर भी आपको दिक्कत आ रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल का यूज़ कर सकते हो। अपने हैंड को ग्रेस कर लीजिए ऑयल से, फिर ये प्रोसेस कर लीजिए। तो आलू को अच्छे से टिक्की जैसा स्प्रेड करने के बाद उसको स्टफ़ कर लेना है chowmine से। तो बीच में आपको थोड़ा सा chowmine डाल लेना है, जितना आपको लगे इसमें कवर हो जाए उतना ही डालिएगा, बहुत एक्सेस मत डालिएगा क्योंकि हमें इसे पूरा कंप्लीट पैक करना है। तो थोड़ा सा पोर्शन ले लीजिए आलू का और उसको थोड़ा सा पतला करके आप इसको chowmine के ऊपर रख लीजिए। मैं आपको दिखा देती हूँ आगे कैसे करना है। तो थोड़ा सा हाथों से फैला लीजिए और उसके बाद इसको रख लीजिए और इसको अच्छी तरह से हर तरफ से कवर कर दीजिए। मतलब कहीं से भी ये खुला नहीं रहना चाहिए, हर तरफ से कवर हो जाना चाहिए। ऐसे लगना नहीं चाहिए कि इसके अंदर कुछ भी स्टफ़ किया हुआ है, प्रॉपर टिक्की लगना चाहिए। तो देखिए ऐसे हाथों से दबाते हुए आपको जहाँ जहाँ लगे खुला है आप अपने हाथों से उसको अच्छे से कवर कर लीजिए। तो देखिए ये काफ़ी अच्छे से कवर हो चुका है। तो आप लास्ट प्रोसेस है इसको ब्रेड क्रम्ब से कोट करने का। तो अच्छी तरह से इसको ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लीजिए हर तरफ से। तो बस आपको ब्रेड क्रम्स बहुत अच्छे से कोट करना है, इसी से इसके ऊपर एक क्रिस्पीनेस आएगा। तो हाथों से इसमें थोड़ा थोड़ा प्रेस कर दीजिए ताकि अच्छे से चिपक जाए। तो बाकी सबको भी इसी तरह से बना लेते हैं। तो देखिए मैंने बना लिया है, तो मेरा इतना आलू से पाँच potato loops बना है। तो मैं इसको तवे में बेक कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो, शैलो फ्राई भी कर सकते हो।
तो मैंने यहाँ पे तवा ले लिया है, उसको गर्म करने के बाद ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर दिया है और उसको अच्छे से कपड़े से पोंछ लेना है ताकि हमारा तवा अच्छे से ग्रीस हो जाए। उसके बाद potato loops को हाथ में ले लेना है और थोड़ा सा इसको धीरे धीरे प्रेस कर लेना है। बस ध्यान रखिए टूटे ना, हल्के हाथों से प्रेस कीजिएगा। और उसके बाद इसको तवे पे रख देना है और इसको ऑयल से आपको बेक करना है। तो थोड़ा थोड़ा ऑयल हर तरफ डाल दीजिए ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और अगर आप इसको पार्टी वगैरह में बनाना चाहते हो तो क्या आप पहले से आधा तैयारी करके रख सकते हो। लाइक आप ब्रेड क्रम्स तक कोट करने का जो प्रोसेस है उतना करके रख लीजिए और जब आपका पार्टी हो या गेस्ट आए उस समय आप हाथों हाथ इसको गर्म करके सर्व कीजिए। तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये, आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए एक तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब दूसरी तरफ से भी इसी तरह से ऑयल से इसको सेक लेना है। मैंने यहाँ पे इसको फ्राई इसलिए नहीं किया है क्योंकि फ्राई करने के बाद ये बहुत ज़्यादा हेवी हो जाएगा, इसलिए मैंने सिंपली इसको तवे पे रोस्ट किया है। अगर आपको पसंद है फ्राई चीज़ ज़्यादा खाना तो आप इसको फ्राई करके बनाइए, उसमें भी बहुत टेस्टी लगता है। तो ये दोनों तरफ से अच्छे से सीख चुके हैं, काफ़ी अच्छा कलर आ गया है इसमें। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं प्लेट में और सर्व कर लेते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और चैनल पे पहले बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को भी ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो सिंपली इसको कट कर लीजिए और कोई भी सॉस के साथ या चटनी के साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो बनाइए इस रेसिपी को और इन्जॉय कीजिए। Thank you for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।